नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हो आइटम्स Unboxing और मैं हूं शिवम राजपूत। और आज की इस वीडियो में हम Haier के Refrigerator की Unboxing करने वाले हैं, जो कि इसी साल यानी 2023 में लॉन्च भी हुआ, यानी एक काफ़ी नया प्रोडक्ट है। और मैंने सोचा इसकी लाइए आपको एक वीडियो जो है वो आपको दी जाए। और इस Refrigerator को हमने अमेजोन से कुछ दिनों पहले ऑर्डर भी किया था, तो आज फिलहाल हमारे सामने मतलब हमारे साथ में ये ऑर्डर जो है वो आ चुका है। और आज तो हम आपको इसकी Unboxing तो देंगे ही देंगे, साथ में आपको इसके रिव्यू भी देंगे और ये Refrigerator आपको लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए, और इस Refrigerator का प्राइस क्या है, क्या क्या स्पेसिफिकेशन, तो जितने भी आपके क्वेश्चंस है ना उन सब के आंसर आपको इस वीडियो पे मिलने वाले हैं। तो ये वीडियो आपके लिए सच में काफी इंफॉर्मेटिव होगी। वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा और प्लीज वीडियो के लास्ट तक जो है वो आप बने रहिएगा। चलिए हम जल्दी से अपने Haier के Refrigerator की Unboxing शुरू करते हैं और आपको सब डिटेल जो है वो इस वीडियो पे बताते हैं। हमारे सामने आ चुका है Haier के Refrigerator का बॉक्स। और इस प्रोडक्ट को जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये मैंने इसको अमेजोन से ऑर्डर किया था और इसका जो पूरा नाम है वो है Haier 185 litre 2 star direct cool single door refrigerator, जो कि काफ़ी एक लंबा चौड़ा सा नाम है। एंड इसके बॉक्स में मेंशन है world's number 1 refrigerator Haier inspiring living. यहाँ पर आपको बॉटम की तरफ में लिखा होगा मेड इन इंडिया, जो कि आपके लिए काफ़ी एक प्राउड का मोमेंट होता है, क्योंकि मेड इन इंडिया कहीं पर भी लिखा होता है ना, मतलब आपको एक प्राउड अंदर से फील होता ही है। चलिए हम इस बॉक्स को खोल लेते हैं और अपने Refrigerator को जो कि हमारे Haier का है उसको जल्दी से बाहर निकाल लेते हैं। तो इस बॉक्स को उठाने के लिए मैं और मेरे चाचा जो हैं वो यहाँ पर आ चुके हैं। असल में बॉक्स जो है थोड़ा सा उठाने में दिक्कत होगी, इसीलिए मैंने यहाँ पर अपने चाचा को भी बुला लिया है। और यहाँ पर हमने अपने जो हमारे Haier के Refrigerator इसको इसके जो हमने कपड़े हैं वो यहाँ पर उतार दिए हैं। तो चलिए इसको बॉक्स को हम साइड में रख लेते हैं। एंड अगर हम इस Haier के Refrigerator के प्राइस के बारे में बात करते हैं तो प्राइस ये आपको बारह हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये का अमेज़ॉन में मिल जाएगा। लेकिन इसमें आपको कुछ जो है, अगर आपके पास कुछ कार्ड्स होते हैं तो आपको ये बारह हज़ार रुपये तक का भी पड़ जाता है। तो आपको काफ़ी सही प्राइस में ये अमेज़ॉन पे अवेलेबल हो जाता है। एंड यहाँ पर हम थोड़ा सा इसको फिट कर लेते हैं। एंड अगर हम बात करते हैं इसके डोर की, तो इसमें आपको सिर्फ एक सिंगल डोर जो है वो ही आपको देखने को मिल जाता है। एंड जो हमारा Refrigerator का टाइप है वो आपको टॉप Refrigerator फ्रीज़र के रूप में देखने को मिलता है। डीफ्रॉस्टिंग टाइप जो है वो आपको डायरेक्ट कूलनेस के साथ में देखने को मिल जाएगा। एंड साथ में अगर आप इसके लीटर्स पे जाते हैं कि ये Refrigerator कितने लीटर का है, तो इसकी जो कैपेसिटी है वो आपको 185 लीटर की देखने को मिल जाती है। अगर हम यहाँ पर कंप्रेसर टाइप के बारे में बात करते हैं तो इसका जो कंप्रेसर का टाइप है वो आपको नॉर्मल का देखने को मिल जाता है। एंड आप इस Refrigerator को लॉक भी कर सकते हो, पर कैसे लॉक करोगे वो मैं आपको आगे चल के बताने वाला भी हूँ। एंड अगर आप इसके साइड लुक को देखोगे ना तो इस Refrigerator का जो साइड का जो लुक है वो लिटरली काफ़ी बेस्ट है। एंड इसमें आपको जो इसका Haier का जो लोगो है वो भी काफ़ी अच्छी जगह पे फिट जो है वो यहाँ पर किया गया हुआ है, जो कि काफ़ी अच्छा भी लग रहा है, काफ़ी शाइन भी कर रहा है। एंड इसमें जो इसका हैंडल है हमारे refrigerator का, उसकी भी लेंथ आपको काफ़ी लंबी जो है वो आपको देखने को मिल जाती है। एंड इस refrigerator का जो ये पूरा टेक्सचर है वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। एंड यहाँ पर आपको इसके जो लीटर्स हैं उसकी यहाँ पर आपको डिटेल्स यहाँ पर मेंशन होते हुए देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर 190 लीटर मेंशन है, लेकिन ये आपको टोटल जो है 180 लीटर का ही देखने को मिलता है। चलिए अब हम यहाँ पर अंदर की तरफ में जो हमारा Haier का refrigerator है वो कैसा दिखता है वो भी आपको यहाँ पर दिखा देते हैं। लेकिन उससे पहले जो हमारे डोर में जो एक रबड़ लगी हुई है इसकी बिल्ड इन क्वालिटी काफ़ी गजब की है। एंड अब बारी आती है हमारे Haier के refrigerator के अंदर की तरफ में। तो यहाँ पर हमारे अगर आप काफ़ी सारे सामान को रखना चाहते हैं वो भी सिंगल एक फ्रिज में, तो ये फ्रिज आपके लिए ही बना है। आप काफ़ी सारा सामान जो है वो इस refrigerator में रख सकते हैं, जैसे कि आपके वेजिटेबल्स हैं, फ्रूट्स हैं, मिल्क हैं, आपका वाटर है एंड बटर है, जो भी चीज़ें हैं वो सब चीज़ें आप यहाँ पर आसानी से रख सकते हैं। काफ़ी अच्छी तरीके से यहाँ पर सेक्शन जो है वो डिवाइड भी किए गए हैं। तो यहाँ पर हमने कुछ सामान जो है वो यहाँ पर इस refrigerator के अंदर रख दिया है। एंड इनमें जो ये प्लेट्स आपको दिख रही है ना, ये प्लेट पूरी आपको टफ एंड ग्लास की देखने को मिल जाती है, जो कि काफ़ी एक अच्छा मटेरियल होता है। तो यहाँ पर हमने कुछ सामान रखा भी हुआ है। पावर कंजम्पशन के बारे में बात करते हैं तो पावर का जो कंजम्पशन है वो आपको 210 वॉट का देखने को मिल जाता है। और एंड अगर हम पावर रिक्वायरमेंट के बारे में बात करते हैं तो एसी 220 से लेकर 240 वोल्ट तक का आपको देखने को मिल जाता है। एंड यहाँ पर आपको एलईडी बल्ब भी देखने को मिलता है। एंड यहाँ पर जो रिंग लगी हुई है ना, इसमें आपको टेम्परेचर कंट्रोल आप आसानी से कर सकते हैं, चाहे वो आपका विंटर का हो, आपके मानसून का हो या फिर आपके समर का हो। तो अभी तो हमारा समर चल रहा है, तो इसीलिए यहाँ पर आप समर की तरफ में इसको मूव कर दीजिएगा। अब बारी आती है कि आपको इस refrigerator में इन द बॉक्स में क्या-क्या देखने को मिल जाता है। देखिए आपको एक refrigerator तो मिलता ही है, साथ में आपको एग स्टैंड भी आपको देखने को मिल जाता है, जो कि मेरे हाथ में आपको देखने को मिल रहा होगा। एंड साथ में आपको आइस क्यूब भी देखने को मिल जाती है एंड कुछ warranty cards and manual cards भी आपको देखने को मिल जाते हैं। एंड आपको एक की भी देखने को मिलती है जिसकी मदद से आप अपने फ्रिज को आसानी से लॉक भी कर सकते हो। बाई चांस अगर आपको अपने फ्रिज को लॉक करना है तो आपको यहाँ पर एक चाबी भी देखने को मिल जाती है, जो भी काफ़ी एक अच्छी क्वालिटी की आपको देखने को मिलती है। एंड अब हम बात करते हैं कि आपको इस refrigerator को लॉक कैसे करना है, वो भी चलिए मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। ज़रा कोई बड़ी चीज़ नहीं है, आप आसानी से लॉक कर सकते हो। लेकिन उससे पहले मैं आपको इस फ्रिज की जो रेटिंग है वो कैसी है वो भी आपको यहाँ पर बता देता हूँ। तो परफॉर्मेंस की जो रेटिंग है वो आपको 4.1 की देखने को मिल जाती है एंड डिज़ाइन की जो रेटिंग है वो आपको 4.4 की, वैल्यू फॉर मनी की 4.2 की एंड डिलीवरी एंड इंस्टॉलेशन की जो रेटिंग है वो है 4.1 की। तो रेटिंग आपको लिटरली काफ़ी बेस्ट क्वालिटी की देखने को मिल जाती है। एंड हमारे रेफ्रिजरेटर का जो ये बैक पोर्शन है, बैक पोर्शन भी काफ़ी अच्छा है, लेकिन नीचे की तरफ में जहाँ पर हमारी ये रेफ्रिजरेटर की मोटर लगी हुई है, यहाँ पर थोड़ी सी फिनिशिंग जो है वो अच्छे तरीके से नहीं दी गई है, जिसकी वजह से अगर बाय चांस यहाँ पर चूहे घुस जाते हैं तो शायद यहाँ के जो थोड़े तार हैं वो अगर काट देते तो थोड़ा सा मतलब नुकसान जो है वो हो सकता है। तो मतलब यहाँ पर नीचे की तरफ में जो फिनिशिंग देनी चाहिए वो शायद इन्होंने थोड़ी सी नहीं दी है। एंड अब बारी आती है रिव्यू की। तो ये रेफ्रिजरेटर लिटरली काफ़ी बेस्ट है, प्राइस में भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। एंड साथ में अगर आप इसको लेने जा रहे हैं तो इसमें आपको जो इसकी कैपेसिटी है वो भी काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाती है। एंड रेटिंग भी आपको काफ़ी सही देखने को मिल जाती है। तो अगर आपको ये लेना है ना तो मैंने लिंक अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दिया है। एंड रेटिंग मामले में एंड रिव्यू के मामले में ये रेफ्रिजरेटर काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। तो Video Achi लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा। मिलते हैं बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में।